हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारा हूं कि कैसे आप अपने Vivo T2 and nvile phone में आप आप जो है high contrast text setting को आपना enable कैसे कर सकते हैं और कि on कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह high contrast text setting जो इनेबल होने के बाद ही setting कैसे काम करती है आज कि इस वीडियो में आपको detail में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप इस वीडियो को start हम कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page आपको open करना है ठीक है setting page को open कर लीजिए setting page में आपको नीचे आना है यापर आपको यह option मिलेगा shortcut and accessibility इसे आपको select करना है इसके अगले page में आपको नीचे आना है यापर आपको यह option मिलेगा accessibility इसे आपको select करना है अब इसके अगले page में आपको नीचे आना है यापर आपको option मिलेगा यह font and display size इसे आपको select करना है इसके अगले पेज में आपको नीची आना है, यहाँ पर आपको यह option मिल जागा, high contrast text का, इस option के ठीक सामने आपको बटन दे रखाना, इस बटन को आपको tap करना है, तो यह button on हो जाएगा आपका, यानि कि आपकी setting इनेबल हो जाएगी, इस setting को इनेबल करने से पहले मैं आपक कुछ बाते हैं आपे बता देता हूँ, ठीक है, तो देखे दोस्तों आपको जो है ना, यह जो नीचे की side लिखा हुआ है जितना भी area, इनका जो color है ना, इनका color ऊपर वाले के high contrast text, यह जो लिखा हुआ है, इसके color से नीचे वाली lines का color जो हलका है, black तो है, लेकिन dull color है इन का color देखे, dark हो गया, उपर वाले के color के जैसे, ठीक है, तो यह setting जो ना, इस तरीके से काम करती है, आपके mobile phone में on करने के बाट, ठीक है, आपके पूरे mobile system में जहां कहीं भी आपके text होते हैं, वो आपके dull होंगे ना, तो इस तरीके से dark हो जाएंगे, यह setting ऐसे काम करती है, अब मैं आपको यह high contrast text setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूं आपके phone में, इसके लिए आपको mobile phone का setting page open करना है, और setting page में आपको सबसे ओपर यह search icon select करना है, और यहाँ पर आपको search बार में type करना है, phone and display size, तो आपको नीचे की साइट यह phone and display size का option show हो जाएगा, इस से select करना है, इससे क्या होता है, आपको mobile phone आपको directly इस setting में लेकर आजाता है और इस setting को highlight करता है, इस option को आपको tap करना है, तो आपको अगले page में नीचे की साइट यह option मिल जाएगा, तो यह मैंने आपको इस shortcut तरीका बता दिया है, इस setting को ढूंडने का